नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel education for Bharat में और मैं हूं आपका दोस्त बी के तिवारी। दोस्तों, आज हम जिस मुद्दे पर बात करेंगे वो है सेक्सटोर्शन। आपने काफ़ी वीडियो के माध्यम से, न्यूज़पेपर के माध्यम से आजकल ये खबर ज़रूर देखी होगी कि सेक्सटोर्शन का जो अपराध है हमारे देश में काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहा है और ऐसे में पर डे हज़ारों लोगों के साथ इस तरीके का scam होता है और उनसे बड़ी मात्रा में पैसों की लूट की जाती है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर जो सेक्सटोर्शन है ये क्या है, ये किस तरीके के अपराध को कहा जाता है सेक्सटोर्शन। अगर दूसरी बात करें तो इसमें हम जानेंगे कि किस तरीके के व्यक्ति को टारगेट किया जाता है इसमें, यानी कि जो साइबर क्रिमिनल है उनके द्वारा किस तरीके के जो लोग हैं उनको इसमें शिकार बनाया जाता है। और अगर तीसरे नंबर बात की जाए तो आखिर जिन व्यक्ति के साथ जो सेक्सटोर्शन जैसा संगीन अपराध हुआ है तो उन्हें किस तरीके से बचना चाहिए। तीनों चीज़ों की बात करेंगे इस वीडियो में, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। दोस्तों, अगर बात की जाए सेक्सटोर्शन को लेकर, सेक्सटोर्शन का मतलब यही है कि आपके साथ कोई भी लड़की या फिर कोई लड़का भी हो सकता है, आपको सेक्स के रिलेटेड अगर कोई भी चीज़ जैसे वीडियो या फिर आपसे चैटिंग, इनकी आड़ में आपके साथ किसी भी प्रकार की ठगी करता है, वो सेक्सटोर्शन का अपराध होता है। या फिर आपके सामने जो चीज़ें रखी जाएगी वो सेक्स के रिलेटेड रहेगी, तो यानी कि सेक्सटोर्शन का अपराध वो कहलाएगा। अब अगर बात की जाए कि इस अपराध में किस तरीके के लोगों को सबसे ज़्यादा और सबसे पहले टारगेट किया जाता है, तो ऐसे जो लोग जो social media पर एक्टिव तो हैं लेकिन वो ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं महिलाओं के साथ या फिर लड़कियों के साथ। ऐसे लोग क्या करते हैं, social media पर अपना अकाउंट बना लेते हैं और टारगेट करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों या महिलाओं को रिक्वेस्ट सेंड करने की, और वो अपनी जो फ्रेंड लिस्ट होती है इस तरीके से भर लेते हैं, यानी कि उस फ्रेंड लिस्ट में ऐसे लोगों को शामिल कर लेते हैं जिन्हें वो अनजान रहते हैं, जिनसे उनकी कोई मतलब बातचीत या पहचान नहीं होती है और वो ज़्यादातर महिलाएं होती है। इस तरीके की आईडियों को सबसे पहले टारगेट किया जाता है ऐसे क्रिमिनलों के द्वारा, क्योंकि होता क्या है कि ये लोग जो क्रिमिनल हैं ये लोग अपनी इस तरीके की आइडिया क्रिएट करके ऑलरेडी रखते हैं और जब हम इन्हें आगे से रिक्वेस्ट सेंड करते हैं तो इन्हें ये चीज़ अच्छे से समझ में आ जाती है कि ये आदमी ज़्यादा दिलचस्पी रख रहा है महिला या लड़कियों में। ऐसे लोगों को ये क्या करते हैं, आगे से मैसेज करते हैं और कोशिश करते हैं चैट करने की या बातचीत करने की। ऐसे में जब हमारे द्वारा ही अगर उनको रिक्वेस्ट सेंड की गई है तो हम ऐसे ही मैसेज को देखकर बड़े खुश हो जाते हैं और बातचीत करना हम स्टार्ट कर देते हैं। और ऐसे में ये हमारे से हमारे व्हाट्सअप नंबर हमारे से ले लिए जाते हैं और हम उन्हें खुशी-खुशी हमारे मोबाइल नंबर प्रोवाइड करा देते हैं। फिर हमारे सामने व्हाट्सएप के जरिए भी चैटिंग स्टार्ट हो जाती है। एक दो दिन का टाइम लगता है और उसके बाद हमारे सामने इनका जो एक टारगेट होता है कि वीडियो कॉल की जाए, उसको वीडियो कॉल के अंदर उसका फेस रिकॉर्ड किया जाए और फिर ऐसे व्यक्ति को ऐसे टारगेट किया जाए कि तुम्हारा जो वीडियो है ये अगर समाज में अगर चला गया, यानी कि आपके जानने वाले या आपके परिचितों ने अगर देख लिया, तो आपकी समाज में बदनामी हो जाएगी, आपका जीना दूभर हो जाएगा। इस तरीके से उन्हें मतलब कहा जाता है, इस तरीके से उन्हें प्रताड़ित किया जाता है। और ऐसे में हम उन्हीं की बातों को मानते हैं। अगर हमें उस वक्त अगर कोई व्यक्ति कह दे कि आपके साथ कुछ नहीं होगा, तो हमें वो बात बिल्कुल व्यर्थ लगती है। जो वो लोग जो क्रिमिनल हैं वो कहते हैं, वो बात ही हमें बिल्कुल सत्य लगती है। तो ऐसे में ऐसे लोगों को टारगेट किया जाता है और फिर उनके साथ इस तरीके की घटना को अंजाम दिया जाता है, यानी कि उसका वीडियो रिकॉर्ड कर लिया जाता है और फिर उस वीडियो को उसके परिचितों को या फिर जैसे जिस अ, social media के जिस भी प्लेटफॉर्म पे वो एक्टिव है वहाँ पे उसको प्रसारित करके उसको बदनाम करने की, ऐसी छवि खराब करने की बात की जाती है। और ऐसे में वो व्यक्ति इन लोगों के जो टारगेट होता है उसका शिकार बन जाता है और वो बिना किसी से क्वेरी किए हुए, यानी कि पूछताछ बगैर ही उनको पैसा जमा करा देता है। हालांकि हमारे काफ़ी वीडियो जो कि इस विषय के रिलेटेड बनाए हुए हैं, जिसको देखकर काफ़ी लोग अवेयर हुए हैं और अब जो पैसे जो पहले बिना पूछताछ के दे देते थे, आजकल उसमें काफ़ी बाउंड हुआ है, वो काफ़ी कम कर दिया है पैसा देना। वो हम लोगों से कांटेक्ट कर लेते हैं और इस चीज़ को पूरे अच्छी से जान लेते हैं तो उनके समझ में आ जाता है कि ये एक scam है और उन्हें टारगेट किया जा रहा है, तो ऐसे में उनके साथ बचाव हो जाता है। अब अगर बात की जाए कि इस अपराध में जो फंसे हुए हैं या फिर जो फंस जाए तो उसे बचना कैसे है, आज हम वो भी आपको इस वीडियो में बताएंगे कि जिस व्यक्ति के साथ इस तरीके का अपराध यानी सेक्सटोर्शन को लेकर जो अपराध हुआ है, तो उसे सबसे पहले ये चीज निर्धारित करनी है कि उसका और उस क्रिमिनल का कनेक्शन कहां से हुआ था। यानी कि मान लो facebook से कनेक्शन हुआ तो उसे क्या करना है कि facebook से उसे रिमूव करना है और अपने facebook आईडी को लॉक कर देना है, यानी कि अपनी जो फ्रेंड की लिस्ट में जिसे ऐड कर रखा था उसे वहां से हटा देना है। उसके बाद अपनी आईडी को लॉक करना है। उसके बाद अगर बात की जाए तो वो जो कांटेक्ट करता है हमसे, व्हाट्सएप पे हमें मैसेज करता है, तो वहां हमें सिर्फ उससे कॉलिंग के जरिए या फिर मैसेज पे यही बात करनी है कि हमने तुम्हारे खिलाफ कंप्लेंट दर्ज करा दी है, हम तुम्हें एक रुपया भी नहीं देने वाले हैं। और जब वो बार-बार आपसे ये कहे कि हम आपका वीडियो वायरल कर देंगे, तो उसे ऐसे में यही कहना है कि भाई जहां आपका विचार हो, आपका मन हो, हमारा वीडियो वायरल कर दीजिए, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम तुम्हें किसी भी प्रकार से पैसे वैसे देने की बात ना करें, हम पैसे वैसे देने वाले नहीं हैं और तुम्हारी कंप्लेंट हम दर्ज करा चुके हैं। अगर तुमने ज़्यादा बकवासबाजी या फिर हमारे साथ ज़्यादा परेशानी की बात की तो हम तुम्हारी जो कंप्लेंट है उसके अलावा और कंप्लेंट भी दर्ज करा देंगे और पुलिस स्टेशन में आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो हम दे देंगे जाकर। यानी कि ये चीज़ें अगर हम उन लोगों के साथ करते हैं तो वो लोग भी काफ़ी समझदार हैं, इन चीज़ों को काफ़ी तरीके से करते हैं, तो वो लोग समझ जाएंगे कि इस व्यक्ति से ज़्यादा उलझना परेशानी का कारण बन सकता है। ऐसे में ये व्यक्ति हमारे को आगे प्रताड़ित कर सकता है, परेशान कर सकता है, तो इस व्यक्ति से ज़्यादा मतलब बातचीत या ज़्यादा परेशानी नहीं उठानी चाहिए और ऐसे में उसका कनेक्शन कट कर देते हैं। या तो वो ऐसे में वो लोग उन सभी जो विक्टिम होते हैं जिनके साथ ये अपराध हुआ है उनको ब्लॉक कर देते हैं या फिर उनसे मैसेज या बात करना बंद कर देते हैं। इस तरीके से इस अपराध से बचा जा सकता है। शायद जो आज हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी दी है शायद आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारे द्वारा दी हुई जानकारी अच्छी लगती है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना चाहिए, क्योंकि हम फ्रॉड के रिलेटेड नई नई जानकारी लेकर आप लोगों के बीच आते हैं और आपको अवेयर करते हैं।